गर्मियों में जब कूलर और AC चलने लगता है तो इलेक्ट्रिसिटी कबल बहुत ज़्यादा आने लगता है अगर ये छोटी छोटी साथ टिप्स पॉलो करेंगे तो इसे कुछ कम कर सकते हैं अगर कोई कॉड यूज नहीं हो रही हो जैसे टीवी, फोन चार्जर, टोस्टर तो इसे प्लग में से निकाल कर रखें कुछ अप्लाइंसेस बंध होने पर भी अगर प्लग में लगे हो तो भी एनरजी यूज करते हैं अगर एसी लगा हो तो इसके पास लांप या टीवी ना रखें एसी को एक टेंपरेचर पर चलाएं, बाहर से ज्यादा ठंडा न लगाएं घर में वेस्ट और साउथ डाइरेक्शन में चायादार पेड लगाएं इसकी चाया घर पर पड़ेगी और घर में ठंडक बनी रहेगी दूप आने पर रूम बहुत जल्दी गर्म हो जाता है परदे, ब्लाइंड्स और शेड्स डाल कर रखें इससे रूम ठंडा रहेगा ज्यादा समय बाहर बिताएं जतना घर के अंदर रहेंगे इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करेंगे बाहर पूल, गार्डन, बीच पर इंजॉय भी कर सकते हैं एल सर्कुलेशन अच्छा होने से ठंडा करने की जरूरत कम पड़ती है बॉक्स फैन को खिड़की पचला लें तो ठंडी हवा अंदर आ जाएगी सीएफल और एलीडी जैसे एनरजी एफिशेंट लाइट बल्ब यूज़ करें